प्यासा कौवा, बुद्धिमत्ता और द्रिर्ता की एक कहानी एक चतुर और प्यासा कौवा गर्म, सूखे मैदान में उर रहा था सूरज की किरने बेरहमी से पड़ रही थी और कौवे का गला सूख रहा था ऐसा लगा मानो ये पूरे महासागर का पानी पी सकता है एक छोटे से गांग को देखकर कौवा पानी खोजने के लिए उच्छुकता से उसकी और उर गया मकानों की कतार के पास उतर कर उसे पता चला की मकानों में कुएं हैं कोवे की आशा बड़ी थी कोवे ने पहले कुए में ज्ञाप कर देखा तो पाया की पानी का स्तर बहुत कम था बिना किसी डर के यह अगले घर की ओर चला गया लेकिन उसे भी वही समस्या का सामना करना पड़ा उसकी प्यास तेज हो गई और निराशा बढ़ गई लेकिन कोवा आसानी से हार मानने वालों में से नहीं था उसे एक घर में एक घड़ा दिखाए दिया कोवे के लिए छेद इतना संकरा था कि वह अपनी चोंच उसमें डुबा नहीं सकता था कोई को एक तरकीब सूजी कोवे ने अपनी चोंच से छोटे छोटे कंकर उठा कर एक एक करके घड़े में डाल दिये प्रतेक कंकर के साथ पानी का स्तर थोड़ा बढ़ गया कोवे ने धैर्य पूर्वकिये प्रक्रिया जारी रखी और एक के बाद एक कंकर गिराता रहा अंततर पानी का स्तर इतना उपर पहुच गया कि कोवा पानी पी सके इससे उसकी प्यास बुझी और उसे राहत महसूस हुई कोवे ने अपनी चतुराई और साधन संपन्नता सिधा कर दी थी प्यासे कोवे की कहानी हमें बुझ्धि मत्ता समस्या समाधान और द्रिर्ता के बारे में एक महत्वपूर्ण सबक सिखाती है यहां तक कि प्रतीत होने वाली दुर्गम चुनौतियों का सामना करने में भी द्रिर्स अंकल्प और रचनात्मत्ता सफलता की ओर ले जा सकती है झाल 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 झाल